आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि गद्य का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले गद्य का अर्थ समझते हैं। गद्य का अर्थ होता है गद्य लेखन यह सामान्य भाषा में लिखा हुआ या कोई ऐसी रचना जिसमें रस, छंद, तुक आदि का विधान न हो। यानी कि जैसे कोई कहानी लिखी गई है या कोई किसी चीज़ पर कोई आर्टिकल लिखा गया है तो उसको हम एक गद्य कहते हैं जिसमें तुकबंदी नहीं होती। यानी कि जैसे कोई कविता होती है तो उसमें तुकबंदी होती है, यानी कि जो आखिरी लाइन है वो सेम होती है। तो जो ऐसी लेखन होते हैं, कोई आर्टिकल वगैरह होता है तो उसका कोई पार्ट होता है, उसको जो है गद्य कहा जाता है। यानी कि जो कविता नहीं हो, कोई कहानी हो। तो आम भाषा में अगर हम समझने की बात करें तो जो कविता ना हो, कहानी हो, उसे हम गद्य कहते हैं और जो कोई कविता होती है उसे पद्य कहा जाता है। यानी कि कविता का कोई अंश होता है तो उसको पद्य कहते हैं। तो गद्य का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा पद्य, और पद्य का अर्थ होता है कविता या जिसमें कविता के पद या चरण हों। आइए अब हम गद्य और पद्य को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं, हिंदी साहित्य में गद्य और पद्य दोनों महत्वपूर्ण हैं। या फिर आप कह सकते हैं गद्य रचनाएं बहुत ही प्रेरणादायक हैं। या फिर आप कह सकते हैं कि उसने एक सुंदर पद्य लिखा, यानी कि उसने एक सुंदर कविता लिखी। या फिर आप कह सकते हैं कि काव्य में पद्य का विशेष स्थान है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।